नमस्कार दोस्तों, इंजीनियर भारत में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज की इस Video में हम बात करने वाले हैं solar panel के लिए उपयोग होने वाली वायर के साइज़ के बारे में। काफ़ी कमेंट आ रहे थे कि हमें बताया जाए कि कितने एम mm की वायर का उपयोग हम कौन से सोलर सिस्टम पर या कितने बड़े सोलर सिस्टम पर हम कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम बात करेंगे बैटरी के वायर के साइज़ के बारे में और solar panel से और इन्वर्टर तक आने वाली वायर के बारे में और इनपुट और आउटपुट, जो कि आपके इन्वर्टर के साथ में इनपुट की वायर तो आती ही है, आउटपुट की जो वायर रहेगी उसके साइज़ के बारे में बात करेंगे। लेकिन कुछ इन्वर्टर हैं जो कि ज़्यादा कैपेसिटी के साथ में आते हैं, उसमें आपको इनपुट और आउटपुट की जो वायर है वो खुद लगानी पड़ती है, तो वहाँ पे आपको जो उसका साइज़ है वो ध्यान रखना पड़ता है। जैसे मेरा फाइव के वी का जो सोलर पी सी यू है, इसके पीछे मुझे टर्मिनल ब्लॉक दिए गए हैं, तो यहाँ पे जो वायर का साइज़ है वो मुझे अपने हिसाब से ही लगाना पड़ेगा, जो कि आगे मैं Video में आपको दिखाऊंगा और बताऊंगा। तो सबसे पहले बात करेंगे हम एक किलो वोल्ट के सोलर सिस्टम की कि इसमें आपको कितने साइज़ की वायर की आवश्यकता होगी। तो यहाँ पे जो बैटरी की वायर रहती है उसके बारे में हमें बात करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो बैटरी की वायर है वो इन्वर्टर के साथ में ही पहले से ही लगी होती है, तो इसके बारे में आपको सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ती। मेनली आपको सोचने की ज़रूरत पड़ती है कि जो solar panel से लेकर इन्वर्टर तक जो वायर आती है वो क्या साइज़ की होनी चाहिए। तो यहाँ पे हम मिनिमम साइज़ की बात करेंगे। तो यहाँ पे जो मिनिमम साइज़ रहेगा वो रहेगा 6 स्क्वायर एम एम की वायर का, कि अगर आप एक किलो वोल्ट के पैनल कनेक्ट करना चाहते हैं अपने सोलर इन्वर्टर के ऊपर या सोलर चार्ज कंट्रोलर के ऊपर, तो यहाँ पे आपको 6 एम एम की कम से कम वायर का उपयोग आपको करना ही पड़ेगा। अगर आप यहाँ पे डीसी वायर खरीदना चाहते हैं तो ऑनलाइन खरीद सकते हैं।
आज की वीडियो स्पॉन्सर की है LockTheDeal ने, जहां पर रिटेलर और डीलर के लिए बहुत ही फायदे की डील रहती है। LockTheDeal app और वेबसाइट पर आपको Energy Category का सबसे बड़ा मार्केट प्लेस देखने को मिलता है। यह है एनर्जी का Amazon, और यहां पर इलेक्ट्रिकल के सभी प्रोडक्ट आपको कम से कम कीमत पर मिल जाते हैं। यहां पर इंडिया के सबसे most popular brand Exide, Luminous, Livguard पर आपको हर रोज बेहतरीन ऑफर और डील देखने को मिलती है। यहाँ पर आपको डीलर और रिटेलर के लिए बल्क ऑर्डर पर Discount, सीओडी जैसी फैसिलिटी और डोर स्टेप डिलीवरी मिलती है। LockTheDeal website और ऐप के वैसे तो बहुत फ़ायदे हैं, जिसके बारे में आपको पता चलेगा इस ऐप या वेबसाइट को उपयोग करने के बाद में। यहाँ पर आप किसी भी प्रोडक्ट का मोल भाव अपने हिसाब से कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्लिक करना होगा यहाँ पे, और यहाँ पे आपको प्रोडक्ट बताने हैं कितने खरीदने हैं, और नीचे आपको उसका एक्सपेक्टेड प्राइस भर देना है और रिक्वेस्ट ऑफर पे क्लिक कर देना है। 24 घंटे के अंदर ही आपको आपके ऑफर की जानकारी दे दी जाती है। तो इंतजार किस बात का, अभी डाउनलोड कीजिए LockTheDeal mobile app को, जिसका लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में।
और जो इन्वर्टर की इनपुट की वायर होगी वो उसी के साथ आती है। और आउटपुट वायर साइज़ की बात करें तो एक किलो वोल्ट के इन्वर्टर के लिए आप डेढ़ एम एम की वायर का उपयोग कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे अगर आप इन फ्यूचर अगर आपका इन्वर्टर आप बड़ा रखना चाहते हैं या बढ़ाना चाहते हैं उसकी कैपेसिटी को, यानी कि अभी आप एक किलो वोट का इन्वर्टर यूज़ कर रहे हैं, बाद में आप चाहते हैं कि आपके जो घर के दूसरे अप्लायंस बड़े एयर कंडीशनर तक भी आप उसके ऊपर चलाना चाहते हैं, तो अभी ही आप जो वायर का साइज़ है वो ज़्यादा बड़ा लेकर चलिए, क्योंकि जो इन्वर्टर की वायरिंग है वो आप दोबारा से नहीं कर पाएंगे। इसीलिए आप पहले ही जो ज़्यादा स्क्वायर एम एम की वायर है उसका उपयोग कर सकते हैं। यहाँ पे आप चार स्क्वायर या छः स्क्वायर एम एम की वायर का भी उपयोग कर सकते हैं अगर आप इन फ्यूचर उसके ऊपर एयर कंडीशनर भी चलाना चाहते हैं तो। तो अगर आप यहाँ पे एक किलो वोट का ही सिस्टम रखना चाहते हैं तो आप डेढ़ स्क्वायर एम एम की वायर का भी उपयोग कर सकते हैं। दूसरा आता है हमारा दो किलो वोट का सोलर सिस्टम। तो यहाँ पे दो किलो वोट के सोलर सिस्टम की बात करें तो बैटरी की जो वायर रहती है वो सेम ही आती है। तो आपको यहाँ पे एक किलो वोट से लेकर लगभग चार किलो वोट तक के जो इन्वर्टर देखने को मिलेंगे, वहाँ पर जो बैटरी की वायर का साइज रहेगा वो सोलह स्क्वायर एम एम ही दिखाई देगा हर एक में। और यहाँ पे हम solar panel से आने वाले वायर की बात करें तो यहाँ पे आपको कम से कम 10 स्क्वायर एम एम की वायर का उपयोग करना है। जो मेरा सोलर सिस्टम है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं बाहर की तरफ, यहाँ पे मैंने लगभग डेढ़ किलो वोट के पैनल लगाए हुए हैं, तो वहाँ से ये आप देख सकते हैं 10 स्क्वायर एम एम की वायर आ रही है। और इसके पीछे आप इन्वर्टर के भी देखेंगे तो बैटरी की जो वायर है वो काफ़ी मोटी आप देख सकते हैं, ये लगभग 25 स्क्वायर एम एम की है। और यहाँ पे आप जो solar panel से आने वाली वायर देख सकते हैं ये 10 स्क्वायर एम एम की मैंने लगाई है। और नीचे आप देखेंगे कि इनपुट और आउटपुट जो टर्मिनल लगाए गए हैं वहाँ पर मैंने 4 स्क्वायर एम एम की वायर का ही उपयोग किया है। हालांकि मैं इसके ऊपर एयर कंडीशनर भी चलाता हूँ, बड़े ही आराम से चल जाता है। तो मैंने पहले ही जो मेरे रूम है वहाँ पर 4 स्क्वायर एम एम की वायर को पहले ही लगा दिया था, क्योंकि पहले मेरे पास जो इन्वर्टर था वो 1600 वी ए कैपेसिटी का था, लेकिन फिर भी मैंने जो वायर का साइज़ है वो बड़ा ही रखा, क्योंकि मुझे पता था बाद में मुझे इसके ऊपर हैवी लोड चलाना है, इसीलिए मैंने पहले ही 4 स्क्वायर एम एम की वायर का उपयोग किया था। तो आप भी ऐसे कर सकते हैं। इस तरह 2 किलो वोट का जो आपका सोलर इन्वर्टर है उसकी इनपुट के ऊपर अगर आपको वायर मिलता है तो ठीक है, अदरवाइज आपको ढाई स्क्वायर एम एम की वायर का उपयोग करना पड़ेगा इनपुट और आउटपुट के लिए। इनपुट और जो आउटपुट की वायर रहेगी वो दोनों सेम रहेगी। तो यहाँ पे ढाई स्क्वायर एम एम की वायर का उपयोग करना है आपको इनपुट और आउटपुट के लिए। नेक्स्ट है हमारा 3 किलो वोट का सोलर सिस्टम। तो यहाँ पे फिर से बैटरी की जो वायर रहेगी वही 16 स्क्वायर एम एम की रहेगी, लेकिन यहाँ पे solar panel की वायर है वो भी आपको सेम ही रखनी है, 10 स्क्वायर एम एम की आप वायर रख सकते हैं, यहाँ पे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन जो आपको इनपुट और आउटपुट की वायर है उसको फिर से बढ़ाना पड़ेगा। यहाँ पे आपको लगभग 4 स्क्वायर एम एम की वायर का उपयोग करना है इनपुट और आउटपुट के लिए। और इससे अगला रहेगा आपका 4 किलो वोट का सोलर सिस्टम। हालांकि जो 4 किलो वोट का सोलर सिस्टम है वो काफ़ी कम लोग लगवाते हैं, तो यहाँ पे 4 किलो वोट के लिए भी आप वही वायर साइज यूज़ कर सकते हैं जो 3 किलो वोट के लिए यूज़ करेंगे। यानी कि आपको solar panel के लिए फिर से आपको टेन स्क्वायर एम एम की वायर का उपयोग करना होगा। हालांकि आप बढ़ाना चाहते हैं तो इस वायर को अभी बढ़ा सकते हैं। अगर आप सोच रहे हैं कि इन फ्यूचर आपको पैनल बढ़ाने की ज़रूरत है तो आप अभी जो वायर का साइज़ है वो ज़्यादा लेके चल सकते हैं, क्योंकि जो आपका सोलर इन्वर्टर है उसके ऊपर आप कम से कम पैनल तो लगा सकते हैं। जैसे मेरे सोलर इन्वर्टर की बात करें तो यहाँ पे मैंने अभी यहाँ पे इसके ऊपर ढाई किलो वोट के पैनल लगाए हैं, लेकिन यहाँ पे जो वायर है वो मैंने पहले ही ज़्यादा साइज़ की ली है। यहाँ पे मैंने एक तरफ डेढ़ किलो वोट के पैनल लगाए हैं और दूसरी तरफ मैंने एक किलो वोट के पैनल लगाए हैं, लेकिन दोनों ही तरफ मैंने टेन स्क्वायर एम एम की वायर का उपयोग किया है। तो ऐसा ही आप कर सकते हैं। और इनपुट और आउटपुट की आपको वायर वही चार स्क्वायर एम एम की रखनी है। बात करें पाँच किलो वोट के सोलर सिस्टम की, तो यहाँ पे पाँच किलो वोट का जो सोलर सिस्टम रहेगा उसके अंदर आपको जो सोलर से आने वाली वायर है वो आपको लगभग सोलह स्क्वायर एम एम की रखनी है और जो इनपुट और आउटपुट की रहेगी वो लगभग सिक्स स्क्वायर एम एम की वायर रखनी है। तो यहाँ पे ये जो दो वायर होती है इन्हीं का आपको मेन ध्यान रखना है, क्योंकि ये वायर है वो आपको खुद से लगानी पड़ती है। जो बड़े इन्वर्टर आते हैं, ज़्यादा हाई कैपेसिटी के आते हैं, उनमें आपको इनपुट और आउटपुट की भी वायर खुद से लगानी पड़ती है। इसीलिए आपको यहाँ पे लगभग छः स्क्वायर एम एम की वायर का उपयोग करना होगा पाँच किलो वोट के सोलर सिस्टम के साथ में। जो solar panel से आने वाली वायर रहेगी वो लगभग आपको सोलह स्क्वायर एम एम की लगानी है। यहाँ पे अगला रहेगा आपका दस किलो वाट का। तो दस किलो वाट का जो सोलर सिस्टम रहेगा उसके अंदर आपको जो solar panel से और इन्वर्टर तक आने वाली वायर है उसका साइज रखना पड़ेगा कम से कम पच्चीस स्क्वायर एम एम का। और यहाँ पे हम इनपुट और आउटपुट की वायर की बात करें तो आपको यहाँ पे इनपुट और आउटपुट की वायर का साइज रखना पड़ेगा लगभग 16 स्क्वायर एम एम का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो 10 किलो वोट का रहेगा उसके ऊपर आपको काफ़ी ज़्यादा बड़ी साइज़ की जो वायर है उसका उपयोग करना होगा, क्योंकि जो 10 किलो वोट का सोलर सिस्टम होता है वो काफ़ी बड़ा हो जाता है। इसीलिए आपको जो वायर का साइज़ है वो सभी सोलर सिस्टम के अंदर ज़्यादा ही लेके चलना है। कम अगर आप साइज़ की वायर लगा देते हैं तो वहाँ पे आपकी वायर जल सकती है और वहाँ पे आपको और भी काफ़ी नुकसान हो सकता है। इसीलिए वायर का जो साइज़ रखें आप वो हमेशा ज़्यादा ही रखें। तो अगर अभी भी इसके बारे में आपका कोई सवाल रह जाता है तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। और अभी के लिए इस Video में इतना ही, धन्यवाद।